Friends, Minakshi Boutique में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम इस तरह के gadda फ्लोर सोफ़ा बनाएंगे बिल्कुल फ्री में, जीरो कॉस्ट में, घर पे पड़े हुए बेकार चीज़ों से। इसे आप बहुत तरीके से यूज कर सकते हैं, या तो आप इसे फर्श पे बैठने में या फिर कुर्सी पे, स्टूल पे रखने में, बहुत तरह से इसे यूज कर सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप पुराने कपड़ों से या फिर सिलाई से बचे हुए कतरनों से बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने पुराना टी शर्ट लिया है जो ख़राब हो गई है, इसकी कॉलर भी ख़राब हो गई है और यहाँ से ये थोड़ा सा ख़राब हो गया है और कहीं कहीं से फट भी गई है। या तो आप इसे बनाने के लिए ये इस तरह के Trouser ले सकते हैं जो पुरानी हो गई है या फिर यूज में नहीं है। फटे पुराने कपड़े आप किसी को दे भी नहीं सकते हैं, इसलिए इसका यूज करके कोई काम की बनाया जाए, चीज़ बनाया जाए तो वो ज़्यादा अच्छी होती है। तो इसे बनाने के लिए पहले इस तरह से हम दोनों स्लीव को कट करके हटा लेंगे और यहाँ से कपड़े को सीधा कट कर लेंगे और फिर इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक और बार फोल्ड करेंगे। तो ये हमारा चार फोल्ड हो गया है और यहाँ से हम मेजर कर लेंगे तो यहाँ से ये देखिए नौ इंच आ रहा है। तो पूरी गुलाई में हमें नौ इंच पे निशान लगा लेना है और आप अपने पसंद से साइज़ बड़ी या छोटी भी कर सकते हैं। तो बड़ी तो नहीं कर सकते क्योंकि ये पूरा नौ इंच ही आ रहा है, तो आप साइज़ छोटे भी कर सकते हैं या फिर आप लार्ज साइज़ की, एक्सेल साइज़ की टी शर्ट भी ले सकते हैं। तो ये लार्ज साइज़ की है, तो आप एक्सेल साइज़ की अगर टी शर्ट लेंगे तो उससे थोड़ी ज़्यादा गोलाई निकल सकती है। तो इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये देखिए दो पीस हमारा कट के रेडी हो गया है और अब हम इसे इस तरह से, तो ये सीधा था तो अब हम इसे उल्टा कर लेंगे। हमें सिलाई उल्टे में लगानी है। अच्छी तरह से इसे सेट कर लेंगे और यहाँ पे हम निशान लगाएंगे और एक और निशान लगाएंगे। हमें यहाँ से यहाँ तक इसमें सिलाई लगाना है और बीच में थोड़ा सा हमें खुला रहने देना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है। जहाँ से हमने थोड़ा सा खुला छोड़ा था वहीं से हमें इस तरह से सीधा कर लेना है और इस तरह से कपड़े को झाड़ते हुए अच्छी तरह से इसे सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए ये सीधा हो गया है। और इसमें फिल करने के लिए मैंने सिलाई से बची हुई कतरन ली है। अगर आप सिलाई करते हैं तो आपके पास कतरनें बची होंगी, उसका आप यूज कर सकते हैं। या तो आप इसमें रुई को ही फिल कर सकते हैं। पुराने जो गद्दे होते हैं तो उसकी रुई बची होती है, उसको भी आप फिल कर सकते हैं। या फिर पुराने कपड़ों को या फिर पुरानी साड़ियाँ, दुपट्टे जो बेकार पड़े होते हैं जिसका आप यूज नहीं करते हैं, उसका भी यूज कर सकते हैं। तो इसमें अच्छी तरह से हम सारे कतरनों को फिल कर देंगे। और कतरन भी काफ़ी अच्छी सॉफ्ट होती है और बहुत ही अच्छे काम की होती है। तो इसे देखिए जहाँ से हमारा ये सिलाई खुला हुआ है वहाँ से हम सुई धागा से इस तरह से इसे पैक कर लेंगे। सिंपल छोटी सी सुई है और ये मैंने दो लेयर की धागा लगाई है इसमें।
धागे को डबल करके इस तरह से हमें सिलाई लगा लेना है और जो ओपन वाला हिस्सा है जो उसे हम सिल करके पैक कर लेंगे। तो ये देखिए सिलाई हो गई है और इस तरह से थपथपाते हुए इसे सेट कर लेंगे। और देखिए सबसे पहले एक सेंटर पे और उसके साइडों में भी हमें निशान लगा लेना है। तो यहाँ से हम सिलाई करेंगे। ये मैंने मोटी वाली सुई और मोटे वाला धागा लिया है और यहाँ से इसे गांठ लगा देंगे। गांठ लगाना कोई ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो गांठ लगाएं या फिर नहीं लगाएं। तो जहाँ से हमने निशान लगाए हैं वहीं से सुई को इस तरह से हमें दबाते हुए पीछे की तरफ से खींच लेना है। बहुत ही आसानी से इसमें सुई निकल जाती है क्योंकि छोटे छोटे कतरन होते हैं, काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। और एक फिंगर को रखते हुए, मतलब एक फिंगर का डिस्टेंस लेते हुए हमें फिर दूसरे जगह से सुई को निकाल लेना है दूसरे साइड। तो ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह से खींचते हुए हमें इसमें गांठ लगा लेना है, दो तीन गांठ दे देना है ताकि अच्छी तरह से ये लॉक हो जाए और इसकी सिलाई धागा खुले नहीं। और इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए एक जगह पे नोट लग गई है, बाकी सारे निशानों पे हमें इसी तरह से नोट लगा लेने हैं, गांठ लगा लेने हैं। तो ये देखिए पूरे में गांठ लग के रेडी हो गई है और देखिए कितना अच्छे से ये स्पॉन्जी बन के रेडी हो गया है। और इसमें कवर लगाएंगे तो ये मैंने पुरानी शर्ट ली जिसकी कॉलर ख़राब हो गई है और ये रफ़ हो गई है, तो इसका हम कवर बनाएंगे और इस तरह से इसके ऊपर से रखेंगे और इसके सेम मेजरमेंट का कट कर लेंगे। तो पहले इस तरह से हमें इसे कट कर लेना है और फिर इसे हम एक फोल्ड करेंगे और फिर दूसरा फोल्ड करके इसे राउंड में इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह से गोलाई देते जाएंगे और इसे कट कर लेंगे। कवर लगा लेने से आपको जब भी धुलना है तो इसे निकाल के आप धुल सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा मोटा हो गया है, थोड़ा काटने में दिक्कत हो रही है। तो इस तरह से ये देखिए कट गई है और कवर लगा लेने से काफ़ी अच्छा होता है। तो ये देखिए इसे इस तरह से हम उल्टा कर लेंगे और उल्टे में हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए बटन वाला जो पोर्शन है उसे इस तरह से हमें सेट करते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगाना है। पहले पिन लगा लेंगे और ये देखिए इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पर भी पिन लगा लेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे पूरे में। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और अब हम इसे इस तरह से सीधा कर लेंगे, बटन को खोलते हुए अच्छी तरह से सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा कवर सीधा हो गया है और अब हम इसमें गद्दे को लगा के देखते हैं। तो ये देखिए हमारा जो गद्दा हमने बनाया था उसी के मेजरमेंट का हमने कवर बनाया है। तो ये इसमें अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। उसके बाद इसे लगाने के बाद हम इसका बटन लगा देंगे। तो ये कवर बनाना काफ़ी आसान होता है पुराने शर्ट से, और जब चाहे आप इसको धुलना है तो इसे इसके बटन को खोल के इसे वॉश कर सकते हैं। इससे हमारा गद्दा गंदा भी नहीं होगा। ये देखिए कितना प्यारा सा सुंदर सा हमारा फ्लोर सोफ़ा गद्दा बन के रेडी हो गया। और इस तरह से इसके बटन को खोल के आप धुल भी सकते हैं, फिर बटन को लगा देंगे। तो काफ़ी अच्छा स्पंजी गद्दा बन के हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल फ्री में, जीरो कॉस्ट में, घर पे पड़े हुए बेकार चीज़ों से, कतरनों से, पुरानी टी शर्ट से, पुराने शर्ट से।
इसे हम इस तरह से जब हम सिलाई करते हैं तो स्टूल का यूज करते हैं, उसके ऊपर से इसे रख के भी यूज कर सकते हैं। इस पर बैठने में ये काफ़ी अच्छा स्पंजी जैसा लग रहा है, मार्केट जैसा फील आ रहा है। आप इसे चेयर के ऊपर भी रख सकते हैं या फिर फर्श पे बैठने में भी काम में ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।